Welcome friends and welcome to this new episode. और इस एपिसोड में हम प्रिज्म का एक और केस सॉल्व करते हैं, मतलब एनालाइज करते हैं उसको, जिससे कि आप प्रिज्म से रिलेटेड और इन बेटर से रिफ्रैक्शन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आसानी से सॉल्व कर सकें। ठीक है, ये मान लो एक प्रिज्म है, ठीक है, जो किसी स्पेसिफाइड ग्लास का बना है, ग्लास, और इस ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो म्यू जी है, इस वाले ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू जी है, mu G, G means glass का एक रिप्रेजेंटेशन है, और इसका जो प्रिज्म एंगल है मान लो ए है, ए, करेक्ट। इसी से सटा हुआ एक दूसरा प्रिज्म है जिसका प्रिज्म एंगल ए डैश है, और ये भी एक दूसरे टाइप के ग्लास का बना हुआ है, और इस ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो म्यू जी डैश है। इसके बाद मान लो यहाँ पर वाटर भरा है, ये वाटर भरा है, इसके बाद वाटर है, और वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो है म्यू डब्लू, यानी वाटर, और ये वाटर है तो इसको वाटर लिख देते हैं यहाँ। ये दोनों ग्लास हैं लेकिन डिफरेंट टाइप ऑफ ग्लास है। ये हो सकता है सिंपल ग्लास हो और ये फ्लिंट ग्लास हो। तो इन दोनों ग्लास में कुछ ऐसा रिलेशन है कि दिख रहा है आपको? कुछ ऐसा रिलेशन है कि, कि ये जो म्यू जी डैश है, यानी इस वाले प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो ज़्यादा है इस वाले प्रिज्म के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से। म्यू जी इस वाले प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और म्यू जी डैश इस वाले प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। ये मतलब जस्ट इन्वर्टेड एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है। और इस ओर एयर है, यहाँ पर एयर है और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ए है। ये पूरा एयर है, फिर ये प्रिज्म आता है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू जी है, फिर दूसरा प्रिज्म आता है जो कि इन्वर्टेड रखा हुआ है, उल्टा रखा हुआ है, इसका म्यू जी डैश है। और इस प्रकार है कि mu g dash is greater than mu g, यानी इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा हाई है, यानी इसके कंपैरिजन में ये रेयर है और ये डेंसर है। इसके बाद वाटर आता है और वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास से अगर कम है तो, तो ऐसा समझो कि दोनों टाइप के ग्लास, चाहे वो म्यू जी डैश हो उसका भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर से ज़्यादा है, और चाहे म्यू जी हो उसका भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर से ज़्यादा है, और वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर से ज़्यादा है, तो यानी एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम है, कुछ ऐसा है, ठीक है। तो बेटर है कि हम इसको यहाँ पे लिखें ताकि रे डायाग्राम बनाने में दिक्कत ना हो। Mu g dash is greater than mu g, mu g dash हो या म्यू जी हो, यानी दोनों टाइप के ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो वाटर से हमको ज़्यादा दिया है और वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर से भी ज़्यादा है, यानी यहाँ सब जगह सबसे कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर का है जो कि यहाँ पर है इस साइड में, फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है वाटर का, फिर ज़्यादा है इस वाले ग्लास का या प्रिज्म का, फिर इसका सबसे ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका है, यानी ये सबसे लाइट के लिए सबसे डेंसर मीडियम है, ऐसा समझिए। इस वाले को फेस नंबर दे देते हैं वन, ये जो फेस है प्रिज्म का इसको देते हैं नंबर वन, ये वाला जो फेस है इसको, इस फेस को नंबर दे देते हैं टू, और ये जो फेस है इसको दे देते हैं नंबर थ्री, ऐसा कुछ। ये तीन इंटरफेस हैं, इनको नंबर दे देते हैं।
अब हम क्या करते हैं कि इस पर एक लाइट बीम डालते हैं, या लाइट रे कह लो। ऐसे हमने एक लाइट रे डाली, मोनोक्रोमैटिक लाइट रे, जिसके रिस्पेक्ट में ये सारे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैं। मतलब इस लाइट बीम की जो वेवलेंथ है उस, उस पर ये सब डिपेंड हो रहे हैं। तो, तो इस लाइट के लिए एयर, ग्लास, ये वाला, ये वाला ग्लास मीडियम और वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये सब है। ये है आपका सिस्टम। अब ये रे लाइट की यहाँ पर इंसिडेंट की गई, ठीक है, समझो। तो जहाँ पर इंसिडेंट की गई जो पॉइंट है, पहले उस पॉइंट से होते हुए एक नॉर्मल डालो, यानी इस इंटरफेस पर नॉर्मल, इसी पॉइंट से, पॉइंट ऑफ इंटर मतलब इंसेंट, पॉइंट ऑफ इंसिडेंट, ये पॉइंट इंसिडेंट है, मतलब लाइट इस पर इंसिडेंट कर रही है, एयर से ग्लास पर स्ट्राइक कर रही है, तो ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंट है। पॉइंट ऑफ इंसिडेंट से ऐसा नॉर्मल डालो जो इस बाउंड्री पर नॉर्मल हो, यानी इस फेस पर नॉर्मल हो। ये बाउंड्री का मतलब है कि ये इधर ग्ला, इधर, इधर एयर है, इधर ग्लास है, तो ये एक बाउंड्री टाइप का काम करेगा, उस पर एक नॉर्मल डालो। तो जब ये यहाँ पर गिरेगा तो नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाएगा वो है एंगल ऑफ इंसिडेंट इस फेस के लिए, और ये नंबर हमने इस फेस का वन डाल रखा है तो I one लिख सकते हो। फिर सिंस ये एयर है और ये ग्लास है, रे लाइट मीडियम से या कह सकते हो रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रही है, तो जाना उसका, उसकी मेन डायरेक्शन तो इसी में बढ़ेगी, लेकिन सिंस वो डेंसर मीडियम में जा रही है तो, तो अपने नॉर्मल की ओर थोड़ा मुड़ जाएगी, ऐसे मान लो मुड़ गई। तो अब ये रे जब मुड़कर जब अंदर प्रवेश करती है यानी इंटर करती है, ग्लास ट्रांसपेरेंट है, इसके अंदर इंटर करेगी, जब इंटर करेगी तो नॉ-, अब वो नॉर्मल से एंगल बना रही है आर, मतलब रिफ्रैक्टेड हो रही है दूसरे मीडियम में, एयर से ग्लास में रिफ्रैक्टेड हो रही है, तो रिफ्रैक्टिव मीडियम मतलब रिफ्रैक्शन एंगल जो इस मीडियम में है वो आर वन, वन मीन्स इसी फेस की बात हो रही है तो आर वन, करेक्ट। अब ये रे ऐसे ही बढ़ती चली जाएगी इसी अपनी डायरेक्शन में, और फिर क्या होगा, फिर ये सेकेंड इंटरफेस, ये सेकेंड इंटरफेस है जो कि दो मीडियम को अलग कर रहा है, देखा जाए ये ग्लास है और ये भी ग्लास है, लेकिन दोनों के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग-अलग हैं, तो इसका मतलब दोनों एक डिफरेंट मीडियम, मतलब दोनों डिफरेंट मीडियम हैं और दोनों ट्रांसपेरेंट है, तो ये रे दूसरे में इंटर करेगी, यानी दूसरे में रिफ्रैक्टेड होगी। तो पहले जब वो यहाँ पर इंटर करती है, मतलब यहाँ पर इंटर करती है और जब ये सेकेंड इंटरफेस पर जब ये फॉल होती है इस पॉइंट पर, अगर इसका नाम P दे दो तो ये पॉइंट का नाम Q दे दो, तो जब जहाँ पर ये फॉल होती है यानी इंसिडेंट होता है, तो सेकेंड फेस के लिए ये अब इंसिडेंट का काम करेगी रे। वो एंगल कैसे दिख-, देख, देखते हैं, इस पॉइंट पर नॉर्मल खींचते हैं, दूसरा नॉर्मल मतलब फेस टू पर नॉर्मल खींचते हैं, इसका नाम देते हैं मान लो एन डैश एन डैश। तो नॉर्मल से ये रे जब इस फेस पर जब आती है तो ये फेस के लिए, फेस नंबर टू के लिए ये रे एक इंसिडेंट रे का काम करती है। तो ये कहा जाएगा angle of incident for face two, और ये एंगल नॉर्मल से मेजर किया जाएगा, यानी नॉर्मल की डायरेक्शन से, रे की नॉर्मल से डायरेक्शन से, और ये है फेस नंबर टू, तो एंगल ऑफ इंसिडेंट टू। सिमिलरली अब ये रे जब निकलेगी इस मीडियम से इस मीडियम में, यानी दूसरे मीडियम में, ये, ये दूसरे टाइप का ग्लास है म्यूजी डैश, जब इसमें निकलेगी तो वो रिफ्रैक्टेड होगी फिर से। अब देखो mu g dash is greater than mu g, यानी ये ज़्यादा डेंसर मीडियम है, ये वाला प्रिज्म का material glass less refractive index वाला है, यानी रेयर मीडियम है। तो अब रे रेयर से डेंसर में जा रही है, तो जाहिर सी बात है अपने नॉर्मल की ओर थोड़ा बेंड हो जाएगी। नॉर्मल ऐसे है तो जब ये चलेगी तो नॉर्मल की ओर थोड़ा बेंड हो जाएगी। मान लो ये ऐसे गई और इस टाइप से गई कि ये कितना एंगल बनाएगी नॉर्मल से, अब रिफ्रैक्टेड हुई है, दूसरे मीडियम में गई तो ये आर, और फेस नंबर अभी टू चल रहा है R two, such that R two should be less than I two, क्योंकि वो रेयर से डेंसर में गई है ना, तो नॉर्मल की ओर थोड़ा झुक गई है। लिख देता हूँ, यहाँ से ये रेयर से डेंसर में गई तो I one should be greater than R one, और यहाँ से वो रेयर से डेंसर में गई, ये ग्लास ज़्यादा डेंस मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का है, यानी denser in the optical term. Denser means यहाँ पर अगर हम डेंसर बोल दें तो समझो ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में बोल रहे हैं। तो यहाँ भी वो नॉर्मल की ओर झुक जाएगी, यानी I two should be greater than R two.
क्योंकि हम अब देखो, अब ये रे बढ़ेगी आगे और मान लो ये यहाँ पे जाके टच की, तो जब यहाँ पर गई फेस नंबर थ्री पर, ये जो फेस है ये भी टू मीडियम को डिवाइड कर रहा है, इधर ग्लास इधर वाटर, दोनों लाइट के लिए ट्रांसपेरेंट हैं, यानी लाइट आगे जाएगी वाटर में। पहले जिस पॉइंट पर गिरी उसका एक नाम दे दो, नाम दे दो एस, ओके। अब यहाँ पर आई है, पहले इस पॉइंट पर ये जो फेस नंबर जो तीन है इस पर एक नॉर्मल खींचो और इसका एक नाम दो N double dash, N double dash. ये एक नॉर्मल खींचा हमने इस पॉइंट पर, एस पॉइंट पर। तो ये रे जब जब ये फेस थ्री पर इन मतलब इंसिडेंट होती है, गिरती है, तो ये रे फेस थ्री के लिए इंसिडेंट रे का काम करेगी और नॉर्मल से जो एंगल बनाएगी उसको बोलते हैं आई, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंट। और ये फेस नंबर थ्री है तो यहाँ I three लिख दो। और अब रे वाटर में जाएगी, लेकिन जब वाटर में जाएगी तो ये ग्लास से वाटर में जा रही है और ग्लास का refractive index mu G dash is greater than mu W, यानी वो रेयर मीडियम में जा रही है। जब रेयर मीडियम में जाएगी तो नॉर्मल से दूर भागती है, यानी अगर ये, ये थ्री है और ये नॉर्मल है तो थोड़ा नॉर्मल से दूर भाग जाएगी ऐसे। चलो आपकी सुविधा के लिए ये पूरा वाटर से भर देते हैं ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो, पता, पता चला उसके बाद फिर आप एयर में फंस जाओ। तो ये थोड़ा दूर भाग जाएगी और जब ये रे निकलेगी तो नॉर्मल से जो एंगल बनाएगी, ये नॉर्मल था ना, रिफ्रैक्टेड एंगल आर, और मतलब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में गई तो रिफ्रैक्टेड हुई आर, और ये फेस नंबर तीन तो आर थ्री, और अब की बार ये जो आर थ्री है ये ज़्यादा होगा I three से, क्योंकि जो रे है वो डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में गई है, तो नॉर्मल से दूर भागेगी, यानी एंगल ज़्यादा बनाएगी नॉर्मल से। तो ये हुआ हमारा लाइट रे का प्रोपेगेशन, कि लाइट रे कैसे ट्रेवल कर रही है। ध्यान से देख लिया, लाइट रे कैसे ट्रेवल कर रही है, समझ में आ गया। इतना डिस्क्राइब करके मैंने बनाया तो I think आपको आज रिफ्रैक्शन से कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, हैं। आपका रिफ्रैक्शन I think आज से क्लियर हो गया पूरी तरह।
तो पहले तो हम थोड़ा जियोमेट्री का मदद लेते हैं, ये वाले देखते हैं, ये वाले प्रिज्म में ये जिसका ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू जी है, यानी पहले प्रिज्म में a prism angle should be equal to, इसके अंदर जो रे जो जा रही है इस प्रिज्म के अंदर अंदर ये जा रही है और ये नॉर्मल से जो एंगल बना रही है, तो इस पॉइंट पर नॉर्मल से एंगल बना रही है आर वन और इस पॉइंट पर वो नॉर्मल से एंगल बना रही है आई टू। एक तो हमको ये रिलेशन मिला। अब हम दूसरे प्रिज्म में आते हैं, ये वाले प्रिज्म में इसका अगर एंगल है ए डैश, तो A dash should be equal to, ये इसके अंदर रे गई, इसके अंदर कहाँ, कहाँ है रे, ये रे है प्रिज्म के अंदर, यहाँ से यहाँ तक रे है, यानी क्यू से एस तक देखो, केवल क्यू पॉइंट से एस पॉइंट तक। ये रे इस पॉइंट पर नॉर्मल से एंगल बना रही है आर टू और इस पॉइंट पर नॉर्मल से एंगल बना रही है आई थ्री। तो हमको पहले ये दो रिलेशन मिल गए, जियोमेट्रिक रिलेशन, इससे हम काफ़ी हमारी आसानी हो गई। ए ए डैश पता है तो यानी कि लगभग इनमें हमको बस काफ़ी हेल्प मिल गई, ठीक है। अब हम स्नेल लॉ लगाते हैं रिफ्रैक्शन के, तो Snell law of refraction at पहला फेस वन और पॉइंट पी पर, पॉइंट पी पर लगाओ स्नेल लॉ, तो रे हमारी इस मीडियम से इस मीडियम में गई, यानी एयर से ग्लास में गई। तो पहले एयर का लिखो म्यू ए एयर, और वो रे नॉर्मल से एंगल बना रही है उस मीडियम में I one, sine I one equal to, फिर वो रे ग्लास में आई तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इस वाले ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू जी, ओके। और जब ये रे इस मीडियम में यानी दूसरे मीडियम यानी ग्लास में घुसी तो वो रे नॉर्मल से एंगल बना रही है R one, sine R one, equation number one मिल गया। अब हम स्नेल लॉ लगाएंगे इस पॉइंट पर, दूसरे फेस पर, दूसरे फेस पर पॉइंट क्यू पर।
इस पॉइंट पर देखो, ये जो रे आ रही है इस पॉइंट पर देखो जरा, ये जो रे आ रही है ये इस ग्लास से इस ग्लास में जा रही है, यानी एक मीडियम से दूसरी मीडियम में। तो पहला मीडियम यानी इस पॉइंट के या इस फेस के इधर देखो तो इधर एक ग्लास है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू जी, और ये जो रे जो आ रही है इस पॉइंट पर, ये नॉर्मल से एंगल बना रही है इस पॉइंट पर I two sine I two equal to, और जब ये रे यहाँ से यहाँ इंटर की तो ये दूसरे ग्लास मतलब मीडियम में आई, ये भी एक ग्लास है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू जी डैश, ओके। और जब ये रे दूसरे मीडियम में घुसी तो नॉर्मल से जो एंगल बना रही है वो बना रही है R two sine R two, equation number two. तो पॉइंट क्यू पर भी हमारा एनालिसिस हो गया, और अब हम लास्ट एनालिसिस करते हैं sales Snell's law at point S, यानी तीसरे फेस पर। ये रे जब यहाँ पे आती है तो वो ग्लास से जा रही है वाटर में, तो पहला मीडियम ग्लास है जिसका refractive index mu G dash है, तो म्यू जी डैश ये रे ग्लास से, इस प्रिज्म के ग्लास से जा रही है वाटर में, तो पहले प्रिज्म के ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू जी डैश, और जब ये पॉइंट थ्री पर आई यानी इस फेस पर, इस बाउंड्री पर जब ये आई जो कि ग्लास और वाटर की बाउंड्री है, तो नॉर्मल से एंगल बना रही थी I three, sine I three equal to, अब ये रे दूसरे मीडियम में घुस गई यानी वाटर में घुस गई, वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू डब्ल्यू, और जब ये रे वाटर में घुसी तो ये नॉर्मल जो था उससे एंगल बना रही है R three, sine R three, equation number three. ये इक्वेशन, ये इक्वेशन, ये इक्वेशन और जियोमेट्रिक रिलेशनशिप से हमें ये और ये मिला। इन पांच जो हमें इक्वेशन मिल गए हैं इससे हम पूरा प्रिज्म का एनालिसिस हो गया, यानी जो भी वैल्यू आपको निकालनी हो आप निकाल सकते हो। पूरे प्रिज्म का हमने, ये प्रिज्म सिस्टम का हमने एनालिसिस कर लिया, हर पॉइंट पर रिफ्रैक्शन लॉ लगाया और जियोमेट्रिकल मदद ली और हमारा एनालिसिस पूरा हुआ।
तो इस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं और आई थिंक यहाँ से आपको सारे रिफ्रैक्टिव मतलब, अ, रे के रिफ्रैक्शन से रिलेटेड सारे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए और आपके प्रिज्म के भी कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हुए और आप कैसा भी अब क्वेश्चन हो आप सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में और हम नए नए टॉपिक पर आगे देखेंगे कि क्या कुछ और सीखने के लिए है। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में और तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।